नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं PARUL TYAGI. एक नजर डालेंगे uttar pradesh की खबरों पर। uttar pradesh में चार जिलों को छोड़कर बाकी पूरे राज्य में कोरोना वायरस की वजह से चल रहे कर्फ्यू को हटा दिया गया है। जिन जिलों में कर्फ्यू नहीं हटा उनमें मेरठ, लखनऊ, सहारनपुर और गोरखपुर शामिल हैं। इन चार जिलों से कोरोना कर्फ्यू न हटाने की वजह यह है कि यहाँ पर 600 से ज्यादा कोरोना मरीज हैं। फिरोजाबाद में एक मकान से मां और दो बेटियों के शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने घर का ताला तोड़कर शवों को बाहर निकलवाया। मां का शव जमीन पर पड़ा मिला तो वहीं बेटियों के शव फंदे पर लटके मिले। पुलिस के मुताबिक शव करीब तीन से चार दिन पुराने बताए जा रहे हैं। वहीं पुलिस पूरे मामले की अब जांच कर रही है। ग्रेटर नोएडा में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। मुठभेड़ के दौरान दो बदमाशों के पैर में गोली लग गई। गोली लगने से नजाकत और अशरफ नाम के दोनों बदमाश घायल हो गए, जिनके इलाज के लिए जिन्हें नजदीकी अस्पताल में भर्ती कराया गया। इन बदमाशों से एक तमंचा, तीन जिंदा कारतूस और लूटे हुए चार मोबाइल फोन और चोरी की बाइक बरामद की गई है। मथुरा के थाना बरसाना के गांव डबाला में तांत्रिक ने झाड़ फूंक के नाम पर महिला से बलात्कार किया और मौके से फरार हो गया, जिसके बाद पीड़िता की तहरीर पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि तांत्रिक अभी फरार है, जिसको पकड़ने के लिए पुलिस पीड़ित से दस हजार रुपए के डीजल डलवाने की मांग कर रही है। अलीगढ़ में जहरीली शराब कांड मामले में फरार चल रहा एक लाख का शातिर इनामी अपराधी ऋषि शर्मा को देर रात अलीगढ़ पुलिस की छह टीमों ने एसएसपी के आदेश के बाद इनाम की धनराशि बढ़ाए जाने के 24 घंटे के बाद गिरफ्तार कर लिया। पुलिस छह राज्यों में पिछले नौ दिन से शातिर माफिया अपराधी की तलाश कर रही थी, जिसको मुखबिर की सूचना पर बुलंदशहर में चेकिंग के दौरान गिरफ्तार किया गया है। श्रावस्ती जिले में कोरोना संक्रमितों से लड़ने में नीति आयोग की पिरामल स्वास्थ्य समिति आगे आकर लगातार काम कर रही है। आयोग के डीटीएम संतोष सिंह ने सीडीओ ईशान प्रताप सिंह से मुलाकात की और बारह oxygen concentrator, चार सौ फेस शील्ड, पाँच सौ एन नाइन्टी फाइव मास्क भेंट किए। uttar pradesh की खबरों में फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए News World India.